माँ, आपने ऐसा क्यों किया? बहू रीता, शनिवार को आ रहे हो ना तुम लोग? तुम्हारी सुरभि दीदी भी आ गई हैं गर्मी की छुट्टियां बिताने। जी मम्मी जी, और हाँ बेटा, हम सोच रहे हैं कि उसी दिन सत्यनारायण भगवान की कथा भी करा लेंगे। ठीक है मम्मी जी, मैं आ जाऊंगी। आज तो ऑफिस है, शनिवार इतवार हम आपके साथ ही बिताएंगे। सोमवार को सीधे वहीं से चिया को कैच छोड़ते हुए ऑफिस चली जाऊंगी। ठीक है बेटा, फ़ोन रखती हूँ, कहकर रमा जी ने फ़ोन रख दिया। अशोक जी व रमा जी का एक बेटा अमर और बहू रीता व पोती चिया तथा उनकी एक बेटी सुरभि है, जो गर्मी की छुट्टियों में अपने बच्चों के साथ आई है। रमा जी के बेटा बहू गुड़गांव में किराए के फ्लैट में रहते हैं। उनकी नौकरी वहीं है तो ग्रेटर नोएडा से अप डाउन करना मुश्किल होता था, इसलिए मम्मी जी के कहने पर रीता अपने परिवार के साथ वहीं रहती। अक्सर ही शनिवार इतवार को अपनी मम्मी की जी के पास आ जाया करती थी। लौटते समय रीता व अमर सीधे ही आ गए और साथ में तीन साल की पोती चिया को भी। चिया को देखकर सब खुश हुए। दादा दादी कहते रमा जी के पीछे पीछे दौड़ रही थी। रमा जी व अशोक जी बहुत खुश हुए। आज उनका पूरा परिवार इकट्ठा है। रमा जी व सुरभि ने सारा खाने का इंतजाम कर लिया। रीता बहू ने आते ही जल्दी से हाथ धो के सबको खाना खिलाया। खाने के बाद सब बैठ के खूब बातें किए, चिया से खेल खेले। उसके बाद सब लोग सोने चले गए। अगले दिन रीता ने सुबह उठकर किचन संभाल लिया। सुरभि दीदी और उनके बच्चों के पसंद का खाना बनाया। सब बहुत चाव से खाना खाए। पूरा दिन यूं ही बीत गया। रमा जी रात में बोली, रीता व सुरभि, तुम दोनों कल सुबह जल्दी उठकर तैयारी कर लेना। ठीक है मम्मी जी। रीता व सुरभि ने सुबह जल्दी उठकर सारी तैयारी कर ली। रमा जी फिर बोली, तैयारी तो तुम दोनों ने कर ली, जाओ अब कपड़े बदल लो, पूजा का समय हो रहा है, पंडित जी व सारे मेहमान आते होंगे। रीता ने बोला, ठीक है मम्मी जी, कहकर चिया को लेकर चली गई। सुरभि भी नहाने चली गई। रीता चिया को तैयार कर खुद एक साधारण सी साड़ी पहनकर तैयार हो गई। तभी रमा जी उनके कमरे में कुछ पूछने गई। उन्होंने देखा रीता बहुत ही सिंपल साड़ी पहनी है। अरे कुछ और पहन ले बेटा, मैं और कुछ लाई नहीं, यही रखी थी यहाँ पर तो यही पहन लिया। मैं अभी और साड़ी लेकर आती हूँ। रमा जी अपनी अलमारी से साड़ी निकालने चली गईं। तभी उनकी नज़र सुरभि की खुली अटैची पर पड़ी। उसमें उनकी पसंद की पिछले साल की दी हुई साड़ी दिख रही थी।
उन्होंने वह साड़ी निकाल कर ले जाकर रीता को दे दिया। रीता पहन के तैयार हो गई। पूजा में जब सुरभि ने अपनी साड़ी भाभी को पहने देखा तो उसको बहुत ही खराब व बुरा लगा। दिन भर सुरभि को वह कचोटता रहा। जब पूजा निपट गई, सब लोग चले गए, तब रात में वो अपने माँ से बोली, माँ, आपने ऐसा क्यों किया? क्या हुआ बेटा? अपने भाभी को मेरी साड़ी क्यों दे दी? मुझे कितनी पसंद थी मेरी यह साड़ी। अरे बेटा, यह तो तुम्हारी पुरानी साड़ी है। तो क्या हुआ? अभी तक तो मैंने यहाँ अपने मायके में नहीं पहनी थी। अब तो सब उसे भाभी को ही समझेंगे। रमा जी समझाते हुए बोली, बेटा, रीता अच्छी साड़ी लाना भूल गई थी। वह बहुत ही सिंपल सी साड़ी पहन के तैयार भी हो गई, पर मुझे वो साड़ी अच्छी न लगी। पर वह कुछ नहीं, वह तो तेरी बहन जैसी है। एक दिन पहन ली तो क्या हुआ? मैं तो अपनी ही साड़ी देने वाली थी। पर तेरी अटैची में यह साड़ी पर नज़र पड़ी, जो कि मुझे बहुत पसंद थी तो मैंने यह दे दिया। और भी सुंदर सुंदर नई साड़ियाँ भी तुम्हारे अटैची में मुझे दिखी। मैंने बिजा, बिना तुमसे पूछे उसे दे दिया, क्योंकि उस समय तुम नहाने गई थी। बेटा, तुम ननद भाभी हो, दो ही लोग तो हो, तुम्हारा भी तो कोई बहन नहीं है। अब तुम दोनों को एक दूसरे के साथ मिलकर रहना चाहिए। देखो, वह भी हम सबका कितना ध्यान रखती है। तो कहीं उससे कोई चीज़ मांगे तो क्या वह तुम्हें मना कर देगी? तो क्या तुमको उससे अपनी चीज़ नहीं देनी चाहिए? जी माँ, आप सही कह रही हैं। सुरभि ने कुछ सोचते हुए बोला। अब सुरभि को माँ की बातें समझ में आ गई। दिन भर की मन की मलिन अब धुल चुकी थी। सुरभि को अपनी सोच पर पछतावा हुआ। तभी दौड़ी हुई चिया बुआ बुआ करते कमरे में आई और बोली, बुआ मुझे लोरी सुना के सुलाओ ना, मैं आज आपके पास ही सोऊँगी। सुरभि को उसकी गोदी में लेकर प्यार करने लगी। रीता भी पीछे से साड़ी लेकर आई। सुरभि को साड़ी देते हुए thank you दीदी बोला और कहा, आज आपने यह साड़ी मुझे पहनने को दी, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। सुरभि माँ को देखकर मुस्कुरा दी। उसको समझ में आ गया था। माँ ने यही बोला, बोल दिया कि होगा कि सुरभि ने तुम्हारे लिए भेजा है। रीता चिया से बोली, चलो बेटा, बुआ जी को सोने दो, आज काम में थक गई होंगी। कहते हैं चिया कूद कर रीता की गोदी में आ गई और रीता चिया को लेकर चली गई। धन्यवाद दोस्तों।